नमस्कार, NBC 24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक। देखिए, नियोजित शिक्षकों से जुड़े इस वक्त की बिहार से बड़ी खबर सामने निकल के आ रही है। देखिए, आज तेरह मार्च है और ऐसे में नियोजित शिक्षकों की पटना हाईकोर्ट में बड़ी सुनवाई होनी है। मामला जो है नियोजित शिक्षकों के सक्षमता परीक्षा से जुड़ा है। ऐसे में नियोजित शिक्षकों ने सरकार के खिलाफ याचिका दायर की थी, इसको देखते हुए कहीं ना कहीं आज सुनवाई होनी है और ऐसे में नियोजित शिक्षकों के हित में अधिवक्ता लड़ेंगे और सरकार को चुनौती देंगे। सक्षमता परीक्षा के विरोध में लगातार नियोजित शिक्षक इन दिनों कहीं ना कहीं दिख रहे हैं। तो वहीं नियोजित शिक्षकों की साफ साफ सीधी सीधी मांग है कि बिना किसी शर्ते राजकर्मी का दर्जा मुझे मिलना चाहिए। ऐसे में जिस तरीके से कई ऐसे शिक्षक हैं जो लाख लाख जिनकी संख्या बताई जा रही है, इसको देखते हुए वो लगातार विरोध कर रहे हैं। पटना हाई कोर्ट में आज बुधवार है, देखिए इसको देखते हुए नियोजित शिक्षकों के मामले की सुनवाई होनी है, जिसमें नियोजित शिक्षकों ने विशिष्ट शिक्षक नियमावली 2023 को चैलेंज किया है। हालांकि इस संबंध में जो जानकारी निकलकर सामने आई है, सरकार ने अपना पक्ष रखते हुए कह दिया है कि जो शिक्षक सक्षमता परीक्षा में नहीं बैठेंगे उनकी नौकरी नहीं जाएगी। ऐसे में वही अब शिक्षकों ने कहीं ना कहीं ऑफलाइन मोड में सक्षमता परीक्षा के साथ साथ स्थानांतरण स्थानांतरण की मांग की है। तो ऐसे ही देखा जाए तो नियोजित शिक्षकों की ओर से बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक संघ मूल के प्रवेश अध्यक्ष जो हैं कहीं ना कहीं प्रमोद कुमार यादव ने हाईकोर्ट में याचिका दायर किया है। केस नंबर उन्नीस बयालीस बताया जा रहा है। तो वहीं देखा जाए तो प्रमोद कुमार यादव जो हैं कहीं ना कहीं देखा जाए तो वर, जो वर्सेस बिहार सरकार की केस की सुनवाई होनी ऐसा बताया जा रहा है। केस का सीरियल नंबर सोलह बताया जा रहा है। दोनों पक्ष रखेंगे अपनी बात रखेंगे ऐसा बताया गया है। इस दौरान प्रमोद कुमार यादव की तरफ से इस केस में सहायक वकील आलोक कुमार सिंह और हाईकोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता शिक्षाविद मैटर के वाईवी गिरी कहीं ना कहीं देखा जाए तो उपस्थित रहेंगे और नियोजित शिक्षकों के मैटर पर पक्ष रखेंगे। वहीं बिहार शिक्षक एकता मंच की तरफ से सुप्रीम कोर्ट के विशिष्ट अधिवक्ता डीएस नायडू भी नियोजित शिक्षकों के मैटर पर पक्ष रखेंगे। शिक्षकों की मांग जो है वो कहीं ना कहीं कई सारी ऐसे में बता दें कि याचिका में शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण का लाभ, सेवा निरंतरता के साथ कहीं ना कहीं प्रोन्नति एमएसीपी का कहीं ना कहीं लाभ मिलना चाहिए, ऐसा मांग किया गया है। विशेष शिक्षक परीक्षा जो स्वैच्छिक हो, ऐसे में देखा जाए तो अर्थात जो परीक्षा नहीं देने चाहते हैं इसको देखते हुए या परीक्षा में फेल हो जाते हैं इसको देखते हुए वह अपने पद पर बने रहे, ऐसा बताया गया है। वहीं देखा जाए तो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ली जाने वाली एग्जाम ऑफलाइन, तो वहीं देखा जाए तो मैनुअल बोला गया है कि होना चाहिए। ऐसे में विशेष शिक्षक के लिए होने वाली एग्जाम बीपीएससी आधारित नहीं बल्कि विद्यालय आधारित पाठ्यक्रम होने की मांग की गई है। तो फिलहाल आज तेरह मार्च है और देखिए सुनवाई होनी है। एक तरफ सरकार है, दूसरी तरफ नियोजित शिक्षक हैं। देखा जाए तो दोनों आपस में टकराएंगे, किसके हक में फैसला आएगा, ये देखने वाली बात हो गई। जो भी खबरें आएगी वो आपके हम पास पहुंचाएंगे और भी तमाम खबरों के लिए NBC24 के साथ बने रहे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद।